हेलो एवरीवन एंड नमस्कार सभी को। आज हम लोग JHARKHAND POLYTECHNIC 2019 के पेपर का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो आपकी 2019 प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे उनका सलूशन करने जा रहे हैं। आपकी केमिस्ट्री और मैथ्स का भी सलूशन इसी चैनल पे मिलेगा। तो चलिए बिना लेट किए हुए फिजिक्स का क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व करते हैं। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे दिख रहा होगा, एक समतल दर्पण द्वारा निर्मित छवि हमेशा ऐसी होती है। तो आपकी जो इमेज जो बनती है प्लेन मिरर के द्वारा वो हमेशा वर्चुअल एंड इरेक्ट होता है, मतलब आभासी और खड़ा होता है। क्या जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएंगे sir. Next question, question number 102 क्या बोलता है, एक गोलाकार दर्पण की वक्रता केंद्र और ध्रुव से होकर गुजरने वाली काल्पनिक रेखा है। मतलब एक आपकी गोलाकार दर्पण से वक्रता केंद्र सेंटर से, सी से और आपका गुजरने वाली, ठीक है, और ध्रुव पोल से गुजरने वाली रेखा को क्या कहते हैं, आपका प्रिंसिपल एक्सिस कहते हैं, प्रधान धुरी कहते हैं सर। क्या जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएंगे, ऑप्शन बी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 103, 103 क्या बोलता है, अवतल दर्पण से परावर्तन के बाद प्रमुख अक्ष के समांतर एक किरण से होकर गुजरती। कहाँ से? मानो कि एक अवतल दर्पण है, अवतल दर्पण में अगर आपका प्रमुख अक्ष से प्रधान अक्ष प्रिंसिपल एक्सिस से अगर आपका पोल क्या होता है, प्रिंसिपल एक्सिस के पहले रेज आता है, तो आफ्टर रिफ्लेक्शन कहाँ मिलता है, एक बिंदु पे मिलता है, उस बिंदु को क्या कहते हैं, फोकस कहते हैं, प्रिंसिपल फोकस कहते हैं सर, प्रधान केंद्र बिंदु कहते हैं। क्या जाएगा? ऑप्शन बी हो जाए, ऑप्शन ए हो जाएंगे, ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 104, 104 क्या कहता है, जब एक वस्तु को अनंतता में रखा जाता है तो उत्तल दर्पण द्वारा निर्मित छवि का आकार होता है। कोई अगर कोई भी अगर कन्वेक्स मिरर में, कन्वेक्स मिरर में अगर आपका ऑब्जेक्ट कहीं भी हो, इसका इमेज हमेशा क्या बनता है, अगर इन्फिनिटी पे रखा हुआ है, अनंत पे, कहाँ पे रखा हुआ है, इन्फिनिटी पे, तो इसका जो आपका इमेज जो बनता है वो पॉइंट साइज बनता है। क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएंगे, 104 का ऑप्शन ए हो जाएगा। जब वो इन्फिनिटी पे कोई ऑब्जेक्ट है तो इसका इमेज कहाँ बनता है, फोकस पे, फोकस पे बनता है, और फोकस पे जो बनता है वो कैसा है, आपकी जो होते हैं हाईली डिमिनिश्ड होता है, मतलब पॉइंट साइज होते हैं। क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएंगे sir. Next question, question number 105, 105 बोलता है, दंत चिकित्सक द्वारा रोगियों के दांतों की बड़ी छवियों को देखने के लिए उपयोग किए जाने वाले दर्पण का प्रकार है। तो डेंटिस्ट जो है आपके सर्जन, आपके दांत के डॉक्टर जो है वो दांत को देखने के लिए कनकेव मिरर का यूज करता है, न तो दर। क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएगा सर, ऑप्शन ए हो जाएंगे। अवतल दर्पण का यूज करता है, क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएंगे, 105 का ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपका बोला जाता है 106 कि दिए गए माध्यम युग्म के लिए अपवर्तन कोण के जया से अपतन कोण के जया का अनुपात स्थिर है, इस सिद्धांत को कहा जाता है। तो sine i by sine R आपका क्या होता है, स्थिर होता है। Sine i by sine R आपका स्थिर होता है, मतलब कि ये आपका, ठीक है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बराबर होता है। तो वो कौन लॉस दिए थे, स्नेल्स का सिद्धांत था या स्नेल्स का नियम था। क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएंगे sir. Next question, question number one hundred seven, one hundred, one hundred seven बोलता है क्या, निम्नलिखित में से किसका अपवर्तनांक सबसे बड़ा है? तो किसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सबसे ज़्यादा होता है, ये चार पदार्थ आपकी दिए हुए उसमें बताना है। तो सबसे ज़्यादा किसका होता है, हीरा का। हीरा का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सबसे ज़्यादा होता है। क्या जाएगा, option C sir. Next question, question number, question number आपके one hundred eight, one hundred eight क्या बोलता है देखिएगा, एक गोलाकार लेंस की वृत्ताकार रूपरेखा के प्रभावी व्यास को कहा जाता है। तो effective diameter of circular outline of spherical lens, उसको क्या बोला जाता है, अपर्चर कहा जाता है सर, उसे छिद्र कहते हैं। क्या जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएंगे, ऑप्शन ए हो जाएगा सर। 108 का ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 109 क्या बोलता है, समतल दर्पण की फोकल लंबाई होती है, कहाँ होती है, अनंतता पे, इन्फिनिटी पे होता है। Focal length of plane mirror, कोई पूछे तो क्या बोलना, अनंतता होता है, ऑप्शन सी हो जाएंगे, इन्फिनिटी होता। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 110, 110 क्या बोलता है, लेंस की शक्ति की एसआई मात्रक हो इकाई है। तो SI unit of power of lens क्या होता है, डायप्टर होता है सर। क्या होता है, डायप्टर होता है। क्या आ जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएंगे। लेंस का पावर का एसआई यूनिट क्या होता है, डायप्टर, ऑप्शन बी हो जाएगा, या पर मीटर होता है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। इसी को क्या बोलता है, डायप्टर ने खोजे थे, डायप्टर अपना नाम डाल दिया गया। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11, 111 क्या बोलता है देखिएगा, आंख का असिप नेत्र पटल है, तो रेटिना ऑफ आई इज क्या है आपका, तो ये आपका लाइट सेंसिटिव स्क्रीन है, प्रकाश का संवेदन पटल है। क्या जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 112 क्या बोलता है देखिएगा, आंख के लेंस की फोकल लंबाई को समायोजित करके विभिन्न दूरी की वस्तुओं पर मानव आंख केंद्रित कर सकती है, इसे कहते हैं। तो the human eye can focus object at different distance by adjusting the focal length of eye lens, this is called, इसे क्या बोलते हैं, एकोमोडेशन कहते हैं, सुविधा कहते हैं सर। क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। तो अलग अलग दूरी के ऑब्जेक्ट को क्या करता है, वो फोकस कर लेता है। ये आपका सारा इमेज कहाँ बनता है, ले आपकी रेटिना पे बनता है। तो आपका जो एडजस्ट हो रहा है आई लेंस की फोकल लेंथ को जो एडजस्ट कर रहा है वो डिफरेंट डिस्टेंस के ऑब्जेक्ट को ह्यूमन आई के द्वारा, उसको क्या कहते हैं, तो सुविधा कहते हैं या एकोमोडेशन कहते हैं। 112 का ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 113 क्या बोलता है देखिएगा, आंख के लेंस की फोकल लंबाई में परिवर्तन किसके क्रिया के कारण होता है? तो जो आपके फोकल लेंथ आई लेंस का जो फोकल लेंथ चेंज करता है वो किसके कारण होता है, तो सिलियरी मसल्स के द्वारा होता है, सिलियरी मांसपेशियां के द्वारा होता है। क्या जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएंगे।
Next question, question number 114 क्या बोलता है, उम्र बढ़ने के साथ आंख के सुविधा की शक्ति कम हो जाती है, इस स्थिति को कहा जाता है, क्या कहते हैं, प्रेसबायोपिया। क्या कहते हैं, प्रेसबायोपिया। मतलब उम्र बढ़ने के साथ आंख की सुविधा की शक्ति क्या हो जाता है, कम हो जाना, पावर ऑफ एकोमोडेशन कम हो जाना। जैसे जैसे एज आपका बढ़ते जाएगा वैसे वैसे आपका पावर ऑफ एकोमोडेशन डिक्रीज करते जाएगा, उसे क्या बोलते हैं, जरा दूर दृष्टि दोष। क्या जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपका 115 क्या बोलता है देखिएगा, जब सफ़ेद प्रकाश का प्रकीर्णन होता है तब निम्न में कौन सा रंग सबसे ज़्यादा झुकता है? तो सबसे ज़्यादा रंग कौन झुकता है आपके इसमें, विबजियोर, तो इंडिगो नील सबसे ज़्यादा झुकता है। क्या जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएंगे। 115 का ऑप्शन ए हो जाएंगे सर, क्योंकि विबजियोर सबसे ज़्यादा आपका यहाँ पे आपका भी वायलेट आपका सबसे ज़्यादा झुकता है, लेकिन यहाँ पे उसके बाद कौन, इंडिगो, तो इंडिगो दिया हुआ है, तो ये आपके क्या हो जाएंगे, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर, तारे की टिमटिमाहट का कारण है, twinkling of star is due to, किसके कारण होता है, एटमॉस्फेरिक रिफ्लेक्शन के कारण, वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण। क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएंगे। Next question, question number, question number आपके 117 बोलता है कोलाइडल कणों द्वारा प्रकाश का विकिरण है, वो क्या है आपका, तो आपका टिंडल इफेक्ट है, टिंडल प्रभाव है, जो आपका scattering of light by the colloidal particles is called Tyndall effect. क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी। जो आपके कोलाइडल के कणों द्वारा क्या प्रकाश का जो बिखर रहा है उसे क्या बोलते हैं, उसे क्या बोलते हैं, उसे क्या बोलते हैं, टिंडल प्रभाव बोलते हैं, टिंडल इफेक्ट बोलते हैं। अब बोलता है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन देखिएगा क्या बोलता है कि आकाश का नीला रंग और सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य के लाल रंग का कारण होता है, स्केटरिंग ऑफ लाइट के कारण होता है। क्या जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएंगे सर, 118 का ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपका बोलता है 119, 119 क्या बोलता है, एक एम्पियर विद्युत धारा है, तो एक एम्पियर बराबर क्या होता है, 1 एम्पियर बराबर 1 coulomb, one by one coulomb by one second होता है। क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा, 1 एम्पियर बराबर 1 कूलम बाय 1 सेकेंड हो जाता है, क्योंकि करंट बराबर होता है आई बराबर क्यू बाई टी होता है, तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 120, 120 क्या बोलता है, दो बिंदुओं के बीच के विभवांतर के बराबर है, तो क्या हो जाता है, वर्क डन बाय चार्ज, भी बराबर क्या होता है, डब्ल्यू बाई क्यू। कोई दिखा ऑप्शन, ऑप्शन ए हो जाएगा, किया गया कार्य बटा आपके चार्ज आवेश होता है, क्या जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट आपके क्वेश्चन नंबर 121, 121 बोलता है क्या, देखिएगा, विभवांतर की एसआई इकाई है, तो विभवांतर का एसआई इकाई क्या है, वोल्ट है। पोटेंशियल डिफरेंस का एसआई यूनिट क्या होता है, वोल्ट होता है, ऑप्शन बी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 122, 122 बोलता है 1 ओम के बराबर है, तो आर बराबर क्या होता है, वी बाई आई।
ठीक है, प्रतिरोधक बराबर क्या होता है, वोल्टेज बटा करंट। तो क्या हो जाएगा यहाँ से 1 ओम बराबर 1 आपके वोल्ट बाय 1 एम्पियर। कोई दिखा? ऑप्शन सी दिख गया सर, ऑप्शन सी आपके करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 123, 123 बोलता है यदि धातु के तार की लंबाई दोगुनी कर दी जाए तो तार का प्रतिरोध होगा। तो लेंथ आपके जो रेजिस्टेंस है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू लेंथ होता है, लंबाई होता है, प्रतिरोधक बराबर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। तो लंबाई को अगर दोगुना करेंगे तो आपका रेजिस्टेंस प्रतिरोध भी दोगुना हो जाता है। क्या जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएंगे। 123 का ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 124, प्रतिरोधकता की एसआई इकाई है, रेजिस्टिविटी का एसआई यूनिट का होता है ओम मीटर होता है। कोई दिखा? ऑप्शन ए दिख गया सर, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला जाता है कि जब प्रतिरोधकों को श्रृंखला में जोड़ा जाता है तब वे रजिस्टर्स को जब कनेक्ट सीरीज में कनेक्ट करते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, तो वहाँ पे जो होता है सीरीज में जोड़ा जाता है तो प्रतिरोधक में गुजरने वाली क्या हो जाएगा, voltage across each resistor is same, नहीं, क्या होता है, current through each resistor is same and total current in the circuit as, क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएंगे। 125 का ऑप्शन ए हो जाएगा, करंट सेम रहते हैं, जो करंट आपका पूरा धारा में उदित धारा के समान होती है, ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 126, 126 क्या बोलते हैं देखिएगा, जब दो प्रतिरोध आर वन और are to को समांतर जोड़ा जाता है तो समांतर संयोजनों का समतुल्य प्रतिरोध है। तो आर वन और are to को पैरेलल में जोड़ा जाता है तो क्या हो जाता है, वन बाय आर पी बराबर one by R one plus one by R two. यहाँ से निकालोगे तो आर पी जो निकलेगा R one into R two by R one plus R two हो जाएंगे। तो कौन कोई ऑप्शन दिखा क्या, कोई ऑप्शन दिखा? ऑप्शन डी दिख गया सर, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। 126 का ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 127, 127 क्या बोलता है देखिएगा, जूल के ऊष्मा के सिद्धांत के अनुसार विद्युत धारा के कारण निर्मित ऊष्मा डैश के द्वारा दी जाती, तो क्या होता है, एच बराबर आई स्क्वायर आर टी होता है। कोई दिखा फॉर्मूला क्या? ऑप्शन ए दिख गया, ऑप्शन ए सही है sir. According to Joule's law of heating the heat generated due to electric current क्या होता है, I square R T. I क्या है, करंट है, आर क्या है, रेजिस्टेंस है, और टी क्या है, टाइम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 128 क्या बोलता है, एक वाट विद्युत शक्ति के बराबर होता है, तो वाट बराबर क्या होता है, P equal to V I होता है, तो 1 वाट बराबर क्या हो जाएगा, 1 वोल्ट इंटू 1 एम्पियर। कोई दिखा क्या? ऑप्शन ए दिख गया सर, ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो जाएगा। 128 का ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 129, 129 क्या बोलता है, विद्युत ऊर्जा की व्यावसायिक इकाई है, तो क्या है, किलोवाट घंटा, क्या है, किलोवाट आवर है, क्या हो जाएगा ऑप्शन ए।
ऑप्शन ए हो जाएंगे। Next question, question number 130, the resistance of wire, तार की प्रति-, प्रतिरोधकता क्या है? आपके directly proportional to area of cross section, नहीं ये गलत है। Inversely proportional to area of cross section, ये सही है सर। आपके उसके अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल से व्यवताक्रम, व्यक्तक्रमानुपाती होती है, क्या जाएगा? ऑप्शन बी। रेजिस्टेंस जो है इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू क्या होता है? एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन होता है, क्या जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएंगे sir. Next question, question number 131, 131 क्या बोलता है देखिएगा, ब्रेड टोस्टर, ठीक है, और विद्युत इस्त्री जैसे विद्युत गर्मी के उपकरण के संवाहक शुद्ध धातुओं के बजाय मिश्र धातु द्वारा बनाए जाते हैं, क्योंकि तो इसके जो एलाज का होता है हाई रेजिस्टिविटी होता है, इसी कारण, ठीक है, क्या हो जाएगा? मिश्र धातुओं में प्रतिरोधकता अधिक होती है, क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएंगे। 131 का ऑप्शन बी हो जाएगा, क्योंकि इसका रेजिस्टिविटी प्रतिरोधकता ज़्यादा होने के कारण इसे बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 132 क्या बोलता है देखिएगा, 132 क्या बोलता है, एक क्षैतिज विद्युत शक्ति तार के माध्यम से एक धारा पूर्व से पश्चिम दिशा में प्रवाहित होती है। विद्युत शक्ति तार के सीधे नीचे की बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा होती है। तो बोलता है एक current through a horizontal power line flows from east to west, तो अपने सामने ईस्ट मानेगा तो ईस्ट से वेस्ट जा रहा है, मतलब कि ईस्ट से वेस्ट जा रहा है। The direction of magnetic field at a point directly below the power, जो आपके पावर लाइन के डायरेक्टली बिलो है, मतलब ये वो नीचे जा रहा है, ठीक है, वो नीचे जा रहा है, क्या मैग्नेटिक फील्ड, एक करंट जा रहा है। तो बोल रहा है क्या कि आपके जो होंगे तो विद्युत शक्ति दिशा होती है, तो क्या हो जाएगा, the direction of magnetic field at a point directly below the power line is, तो क्या हो जाएगा 132 का, 132 का ये नॉर्थ टू साउथ हो जाएगा, अप टू डाउन जा रहा है ना, टॉप टू बॉटम जा रहा है। The direction of magnetic field at a point directly below the power line, power line के डायरेक्टली बिलो है मैग्नेटिक फील्ड, तो आपके जो होंगे, तो आपके जो तार जो जाएगा विद्युत शक्ति तार के सीधे नीचे की गई बिंदु क्षेत्र की दिशा होती है, तो क्या हो जाएगा आपके मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन किधर होता है, वही तो पूछा है, तो किधर होता है, हमेशा नॉर्थ टू साउथ होता है, क्या जाएगा ऑप्शन ए हो जाएंगे सर, 132 का ऑप्शन ए हो जाएंगे। तो मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन पूछा है तो किधर से किधर होता है, नॉर्थ टू साउथ होता है, नॉर्थ से निकलता है और साउथ में टर्मिनेट होता है, क्या जाएगा ऑप्शन ए हो जाएंगे। Next question, question number 133, 133 क्या बोलता है देखिएगा, एन घुमाने वाली विद्युत धारा वहन करने वाली गोलाकार कुंडली के कारण चुंबकीय क्षेत्र होता है। Magnetic field due to current carrying coil, circular coil having N turns, N turns is क्या होगा इसमें ये बताना है। तो अगर नंबर ऑफ टर्म्स जितना बढ़ेगा तो large N turns as large the at produce by single turn, क्या जाएगा ऑप्शन बी हो जाएंगे। 134 का ऑप्शन बी हो जाएगा। बी जो आपकी magnetic field directly proportional to number of turns होता है, जितना नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ेगा मैग्नेटिक फील्ड उतना ही आपका बढ़ेगा। क्या जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएंगे sir. Next question, question number 134 क्या बोलता है? परिनालिका के अंदर उत्पादित मजबूत चुंबकीय क्षेत्र का उपयोग कुंडल के अंदर रखे गए चुंबकीय सामग्री जैसी नरम लोहे के टुकड़े को चुंबकित करने के लिए किया जा सकता है। जो चुंबक बनता है उसे कहता है, उसे क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रोमैग्नेट कहते हैं, विद्युत चुंबक कहते हैं। कि मतलब मानो कि एक कॉइल में, ठीक है, सोलेनॉइड में क्या किए, एक आपका लोहा रख दिए, सॉफ्ट आयरन कोर रख दिए, तो उससे आपका एक जो आपके बने क्या बन गए, आपके चुंबक जो बने, उस चुंबक को हम क्या कहते हैं? इलेक्ट्रोमैग्नेट कहते हैं। क्या जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएंगे। 134 का ऑप्शन ए हो जाएगा sir. Next question, question number 135 क्या बोलता है देखिएगा। विद्युत धारा वहन करने वाले एक लंबे सीधे परिनालिका के भीतर चुंबकीय क्षेत्र है। तो सोलेनॉइड जो long straight solenoid carrying current आपका करंट कैरी कर रहा है, तो मानो ये सोलेनॉइड है, तो सोलेनॉइड के अंदर जितने भी आपके मैग्नेट जो होते हैं, मैग्नेटिक फील्ड जो होता है वो सेम एट ऑल पॉइंट, सभी बिंदुओं पर क्या होता है, समान होता है सर। यहाँ पे अगर 5 टेस्ला है तो यहाँ पे भी 5 टेस्ला होगा, हर एक बिंदु पे अंदर में क्या सेम होगा। क्या जाएगा? ऑप्शन डी हो जाएंगे। Next question, question number 136, 136 क्या बोलता है? फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम के अनुसार तर्जनी की दिशा दर्शाते हैं। तो तर्जनी मतलब बोला जाए तो आपके जो है फोर फिंगर, फोर फिंगर किधर रखते हैं? चुंबकीय क्षेत्र में। क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएंगे सर, ऑप्शन बी हो जाएंगे। फोर फिंगर किधर रखते हैं? आपके तर्जनी उंगली किधर रखते हैं? आपके ऑप्शन बी की तरफ। 136 का क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएंगे। Next question, question number 137, 137 क्या बोलता है? वह उपकरण जो किसी परिपथ में विद्युत की उपस्थिति का पता लगा सकता है, तो the device that detect the presence of current in a circuit is called, क्या बोलते हैं? गैल्वेनोमीटर बोलते हैं। गैल्वेनोमीटर भी क्या करंट को मेजर करता है कि किसी सर्किट में करंट है या नहीं है, उससे क्या गैल्वेनोमीटर से हम मेजर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 138 क्या बोलता है देखिएगा। विद्युत जनरेटर के कार्य के तहत बुनियादी घटना है। तो आपके बेसिक फेनोमेनन जो है इलेक्ट्रिक जनरेटर का वर्किंग प्रिंसिपल किस पे काम करता है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएंगे सर, ऑप्शन ए हो जाएंगे। Next question, question number 139, 139 बोलता है तांबे के तार का एक आयताकार कुंडल एक चुंबकीय क्षेत्र में घुमाया जाता है, प्रेरित विद्युत धारा की दिशा, दिशा प्रत्येक में परिवर्तित होती। तो हाफ घूर्णन के बाद वो हमेशा क्या होता है, करंट का डायरेक्शन को चेंज करता है, इंड्यूस्ड करंट का डायरेक्शन को हमेशा चेंज करता है। कब? हाफ रेवोल्यूशन के बाद। क्या जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएंगे। मतलब ये कॉइल है, कॉइल अगर आधा रोटेट कर लिया, आधा घूर्णन के बाद ये करंट, आधा घूर्णन के बाद क्या होता है, करंट का डायरेक्शन को चेंज करता है। क्या जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएंगे। Next question, question number 140, 140 क्या बोलता है? चुंबकीय क्षेत्र में रेखाओं को एक साथ दिखाया जाता है जहां चुंबकीय क्षेत्र डैश।
क्या होता है कि magnetic field lines are sower closer together, जहां पे मैग्नेटिक फील्ड ज़्यादा क्लोजर है, ज़्यादा क्लोजर है, ठीक है, तो वहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड जो होगा चुंबकीय क्षेत्र वो मजबूत होगा, स्ट्रोंगर होगा। क्या जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएंगे। 140 ए का ऑप्शन ए हो, जितना क्लोजर उतना मैग्नेटिक फील्ड ज़्यादा होगा, और जितना आपके ओपन होगा, दूर हो, जो दूर जाएगा, नियर आपके दूर होंगे, फार होंगे, उतना आपका मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ कम होगा। समझा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 141, 141 क्या बोलता है? विद्युत ले जाने वाले सोलेनाइड का चुंबकीय क्षेत्र के डैश समान होता है। Magnetic field of solenoid carrying a current is similar to that of bar magnet. ये किसके बराबर होता है? चुंबक की पट्टी के समान होता है। जो आपका सोलेनाइड का जो मैग्नेट का बिहेव करेगा वैसे ही आपका बार मैग्नेट की तरह होगा। क्या जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 142 क्या बोलता है? घरों में एसी की आपूर्ति 220 वोल्ट 50 हर्ट्ज की आपूर्ति, आपूर्ति के तारों में ले से एक लाल इंसुलेशन के साथ, जिसे कहा जाता है लाइव वायर कहा जाता है, विद्युत, विद्युत, विद्युन्मय तार कहा जाता है। क्या जगह? ऑप्शन ए। रेड कलर वाला जो वायर होता है वो आपकी कवर किया हुआ वायर वो लाइव वायर है, ग्रीन वाला आपका अर्थ वायर है, और ब्लैक वाला जो कलर है वो आपके न्यूट्रल वायर है। ठीक है, याद रखिएगा। तो क्या जाएगा? 142 का ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका 143, 143 क्या बोलता है देखिएगा, the phenomenon of electromagnetic induction, विद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना है। क्या है आपके? Induce electric current in a coil due to relative motion between magnet and coil. क्या होता है? एक चुंबक और कुंडल के बीच सापेक्ष गति के कारण कुंडली में प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न करना, कि वहां से इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस करेगा कब? जब आपका मैग्नेट रेस्ट में हो, मतलब कि अस्थिर हो, और आपका कॉइल मूव कर रहा हो, आप कॉइल अस्थिर हो मैग्नेट मूव कर रहा, दोनों में एक आपका मोशन में होना चाहिए, एक आपका रेस्ट में होना चाहिए। क्या जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएंगे। 143 का ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 144, 144 क्या बोलता है? लघु परिपथ शॉर्ट सर्किट के समय परिपथ में बिजली या विद्युत, ठीक है, तो at the time of short circuit the current in the circuit क्या हो जाएगा? इंक्रीज हेवीली, अत्यधिक बढ़ जाता है। क्या जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएंगे। 144 का ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 145, 145 क्या बोलता है? विद्युत प्रभाव के उत्पादन के लिए उपयोग किए जाने वाले उपकरण को कहा जाता है। The device used for producing electric current is called generator. क्या कहते हैं उसे? जनरेटर कहते हैं। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 146, 146 क्या बोलता है देखिएगा कि लघु परिपथ शॉर्ट सर्किट से परिपथ की सुरक्षा के लिए उपयोग किया जाने वाला सुरक्षा उपकरण है। सेफ्टी डिवाइस जो यूज किया जाता है शॉर्ट सर्किट से बचाने के लिए क्या यूज किया जाता है? फ्यूज को यूज किया जाता है। क्या जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएंगे, ऑप्शन बी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 147, 147 क्या बोलता है, विद्युत धारा की दिशा ली जाती है, the direction of electric current is taken, किधर लिया जाता है, opposite to the direction of flow of electron. Electron जिधर बह रहा है, फ्लो कर रहा है, उसके अपोजिट डायरेक्शन में क्या जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएंगे, ऑप्शन बी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 148, 148 क्या बोलता है देखिएगा, प्रतिरोध आर के तार का टुकड़ा 5 समान भागों में काटा जाता है, इन भागों को फिर समांतर में जोड़ा जाता है। यदि इस संयोजन का समतुल्य प्रतिरोध आर डैश है तो आर बटा आर डैश क्या होगा ये हमें बताना। तो क्या 5 भाग में कट कर दिया गया, 1 2 3 4 5 हो गए, तो क्या हो जाएगा R by five, R by five, R by five, R by five और आर बाई फाइव। ये आप इस पर किसमें जोड़ दिया गया, समांतर में, तो वन बाई आर डैश क्या हो जाएगा आपके one by R by five, क्या हो जाएगा one by R by five, कितना टाइम, फाइव टाइम्स, फाइव टाइम्स हो जाएगा ना। तो ये क्या हो जाएगा आपके one by R dash is equal to five R हो जाएगा, five R by five, A five ऊपर चला जाएगा तो क्या हो जाएगा twenty five by R, twenty five by R. तो ए आर देखो डिवीजन में इधर लेके आएंगे तो क्या जाएगा मल्टीप्लिकेशन में क्या जाएगा R by R dash is equal to कितना आ गया ट्वेंटी फाइव, क्या जाएगा ट्वेंटी फाइव हो जाएंगे, क्या जाएगा ऑप्शन डी हो जाएंगे, 148 का ऑप्शन डी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 149, 149 क्या हो जाएगा, निम्नलिखित में से कौन सा पा-, पारंपरिक ऊर्जा का स्रोत नहीं है, तो कौन इसमें कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी नहीं है ये हमें बताना है। तो 149 का क्या हो जाएगा ऑप्शन परमाणु ऊर्जा, क्योंकि ये आपके मॉडर्न है, ये आपका non conventional source of energy है, पहले वो नहीं चलती आ रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 150, 158 बोलता है क्या निम्नलिखित में कौन सा ऊर्जा का एक गैर पारंपरिक स्रोत है, non conventional source of energy, इसमें कौन है वो हमें बताना है। तो कौन है, सोलर एनर्जी। सोलर एनर्जी पहले से आपका यूज करती आ रहा है,
उन लोग को उधर तरफ घर है।
ठीक है। तो ये आपका सोलर एनर्जी ये आपका पहले से यूज करते हुए नहीं आ रहे हैं, तो इसमें आपका non conventional source of energy पूछा गया है, मतलब पहले से यूज नहीं, सोलर एनर्जी तो हाल फिलहाल में रिसर्च किया गया और यूज किया जा रहा है, मतलब वो पूर्वज यूज नहीं करते थे। क्या हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएंगे। तो इस तरह से हम देखिए सारे 50 क्वेश्चन फिजिक्स के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं, आप 7 अप्रैल को यहाँ से तैयारी करके जाए, आपके एग्जाम बहुत अच्छे जाएंगे। ठीक है, धन्यवाद।